नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कारक। कारक और उसके भेद। इंग्लिश में जैसे हम कहते हैं केस, तो केस स्टडी। इसके जो भेद होते हैं आठ, काइंड ऑफ कारक जो हैं आठ प्रकार के होते हैं। तो कौन कौन से होते हैं और हर कारक की एक विभक्ति होती है। जैसे कर्ता कारक, उसकी विभक्ति है ने, कर्ता ने। कर्म कारक में कर्म को, करण कारक उससे के द्वारा, मतलब विथ या किसी के द्वारा या होने वाला ना किसी, उसके लिए हम करण कारक का यूज़ करते हैं। फिर है संप्रदान कारक को के लिए, फिर अपादान। अपादान कारक में भी से यूज़ होता है, बट ये सेपरेशन के लिए यूज़ होता है, किसी चीज़ से अलग होने के लिए, इसलिए इन दोनों में डिफरेंस है, करण कारक और अपादान कारक। फिर इसके बाद आता है संबंध। संबंध कारक का, के, की, रा, रे, री, मतलब इसका उसका क्या रिलेशन है, संबंध कारक मतलब रिलेशन। फिर इसके बाद है अधिकरण कारक। अधिकरण का अर्थ होता है में पर जिस विभक्ति लगती है, जैसे पेड़ पर पौधा बैठा, ये अधिकरण है। फिर है संबोधन कारक। संबोधन में जैसे हे, अरे, रे, ये किसी को एड्रेस करना एकदम, तो उसे हम संबोधन कारक बोलते हैं। तो चलिए अब हम एग्जाम्पल्स के द्वारा कारक और उसके भेद को समझते हैं। अब जैसे पहला कारक क्या था, कर्ता कारक। कर्ता का अर्थ होता है करने वाला, मीन्स जो सब्जेक्ट है। तो हमें सब्जेक्ट कर्ता कारक को देखना है। तो कर्ता करने वाला वाक्य में जिसके द्वारा क्रिया की जाती है, जो मतलब डूअर है, जो क्रिया एक्शन करता है कोई, वह कर्ता कारक कहलाता है। और कर्ता कारक का जो चिन्ह है, मतलब उसकी विभक्ति है, उसके साथ हमेशा ने आता है, यानी कि कर्ता उसके साथ ने के साथ आएगा तो वो कर्ता कारक है। जैसे फॉर एग्जांपल, माँ ने खाना बनाया। किसने खाना बनाया? माँ ने। तो यहाँ पे माँ जो है कर्ता है माँ, और उसकी जो चिन्ह है या उसकी विभक्ति है वो ने, माँ ने खाना बनाया, तो ये कर्ता कारक है। फिर दूसरा कारक होता है कर्म। तो कर्म कारक में संज्ञा या सर्वनाम के जिस पद पर क्रिया का प्रभाव पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। मतलब जो नाउन और प्रोनाउन पे जो एक्शन है उसका जो प्रभाव पड़ता है जिस भी चीज़ के ऊपर, मोस्टली क्या कर्म के ऊपर इसका प्रभाव पड़ता है। कर्म आपके साथ, कर्ता के साथ कर्म भी अगर आपके पास इस सेंटेंस में है तो वो कर्म कारक कहलाएगा। जैसे इसको हम को से वो करते हैं, डिनोट करते हैं, कर, कर्म को। फिर जैसे हम एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं, माँ बच्चे को सुलाती है। तो यहाँ पे को जो है, यहाँ पे माँ जो है सब्जेक्ट है और किसको सुलाती है माँ? बच्चे को। तो बच्चा जो है कर्म, क्योंकि सुलाना जो है क्रिया है, तो क्रिया का प्रभाव किस पे पड़ रहा है? बच्चे पे। और करने वाला कौन है? माँ। तो सब्जेक्ट हुई माँ, ऑब्जेक्ट जो है बच्चा, और सुलाती है वो हुआ एक्शन यानी कि क्रिया। तो जब किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट के साथ ऑब्जेक्ट भी मौजूद हो तो वो कर्म कारक, उसमें जो इफ़ेक्ट पड़ेगा कर्म के ऊपर पड़ेगा, तो वो कर्म कारक होगा। फिर नेक्स्ट जो है करण कारक। करण का मतलब होता है किसी चीज़ का साधन या मीडियम। करण मतलब होता है साधन या माध्यम, मीडियम। वाक्य में जिस स्थान या माध्यम से क्रिया की जाती है, मतलब जिसके द्वारा कोई एक्शन किया जाता है, वह करण कारक कहलाता है। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए देखो, करण कारक का चिन्ह हमेशा से के द्वारा, मतलब किसी चीज़ के द्वारा, यानी विथ, बाय, ये सब करण कारक के लिए यूज़ होंगे। तो एक, हम एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल है, माँ चाकू से फल काट रही है। तो माँ है सब्जेक्ट, चाकू है ऑब्जेक्ट, और ये काट रही है वो है एक्शन। तो किस चीज़ से काट रही है? चाकू से, मतलब कि विथ, यहाँ पे जो से है विथ, चाकू के द्वारा नाइफ से फ्रूट कट कर रही है, तो ये यहाँ पे करण कारक है। इसके बाद आता है संप्रदान कारक। तो संप्रदान कारक में क्या होता है, इसका अर्थ किसी को ना कुछ देना, मतलब जब कर्ता द्वारा कुछ देने की क्रिया की जाती है, देना प्रकट करने वाला शब्द संप्रदान कारक कहलाता है। मतलब किसी को हम कोई चीज़ देंगे उसके लिए हम संप्रदान कारक, इसका चिन्ह जो होता है संप्रदान के लिए, मोस्टली ये को तो बहुत ही कम ही यूज़ होता है, कंफ्यूज मत होना because कर्म के लिए भी को यूज़ होता है, बट यहाँ पे मोस्टली के लिए यूज़ होता है, संप्रदान के लिए, किसी के लिए कोई चीज़ किया जाता है। जैसे आप यहाँ पे उदाहरण से समझिए, पिताजी शीना के लिए उपहार लाए। पिताजी हैं सब्जेक्ट, शीना ऑब्जेक्ट, यहाँ पे उसका कारक है के लिए, तो यहाँ पे के लिए जो है यहाँ पे तो संप्रदान, संप्रदान कारक पिताजी शीना के लिए उपहार लाए, यानी फादर जो है शीना के लिए प्रेजेंट लाए, फॉर शीना। तो यहाँ पे ये जो होगा कौन सा कारक होगा, ये संप्रदान कारक। फिर अगला है।
नेक्स्ट जो है अपादान कारक। अपादान कारक जो है इसमें संज्ञा या सर्वनाम मतलब नाउन और प्रोनाउन के जिस रूप से अलग होने के लिए, जैसे अभी आपने पढ़ा था संप्रदान कारक में भी से आता है, बट से जो है ना वो विथ के लिए यूज़ होता है। बट ये अपादान कारक मतलब सेपरेशन के लिए, किसी से अलग होने के लिए या दूरी बताने के लिए, तुलना करने, कंपेयर करने के लिए, डरने अथवा लजाने आदि के भाव का पता चलता है, उसे अपादान कारक कहते हैं और उसे भी से चिन्ह से ही प्रकट करते हैं। जैसे कि करण से करते हैं पर वो विथ के लिए, और ये वाला से जो होगा अपादान वाला वो सेपरेशन के लिए, किसी चीज़ से अलग होने के लिए। फिर इसके बाद है आ, इसका जैसे एग्जाम्पल देखिए, पेड़ से पत्ता गिरता है, तो यहाँ पे से जो है अपादान कारक है, क्योंकि देखो यहाँ पे पत्ते जो है ना फॉल हो रहा है, पेड़ से नीचे गिर रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं पत्ते। इसके बाद आता है छठवां संबंध कारक। संबंध कारक मतलब किसी चीज़ को रिलेशन बताने के लिए, यानी कि संज्ञा के जिस रूप से दो संज्ञाओं अथवा दो सर्वनामों के आपसी संबंध का पता चलता है उसे संबंध कारक कहते हैं। इसको जैसे का, की, के, रा, री इस तरह चिन्हों के द्वारा व्यक्त किया जाता है। मतलब दो संज्ञा या दो सर्वनामों के बीच में रिलेशन बताने के लिए इस कारक का प्रयोग करते हैं। जैसे कर्ण अपने भाई की मदद करता है, तो कर्ण और भाई दोनों जो है संज्ञा है और मदद करना एक वर्ब है, और इसका जो कारक है संबंध की, यानी किसकी मदद करता है कर्ण, अपने भाई की, तो दोनों की रिलेशन है, कर्ण और उसके भाई के बीच में रिलेशन बता रहा है कि दोनों के बीच में, दोनों नाउन के बीच में क्या संबंध है भाई का। इसके बाद सेवेंथ आता है अधिकरण। तो अधिकरण कारक में क्या होता है, संज्ञा के जिस रूप से क्रिया के समय, स्थान, अवसर आदि का पता चलता है उसे अधिकरण कहते हैं। अधिकरण जो है इसमें में और पर इसका जो विभक्ति होती है यानी कि चिन्ह होता है उसके द्वारा प्रकट किया जाता है। फिर जैसे उदाहरण से देखते हैं हम कि अधिकरण कारक में क्या होता है। जैसे उदाहरण के लिए यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल, राखी के अवसर पर बहनें भाई को राखी बांधती हैं, मैंने किस ओकेशन पर, किस टाइम पर, तो ये पर जो है यहाँ पे अधिकरण कारक होगा। जैसे पेड़ पर तोता बैठा है या पक्षी बैठे हैं, तो ये भी अधिकरण कारक हो जाएगा। जैसे टेबल में किताब रखी है, में पर, ये सब अधिकरण कारक की विभक्तियां हैं। इसके बाद है फिर नेक्स्ट आठवां है संबोधन कारक। संबोधन यानी किसी को हम एड्रेस करके बोलते हैं, जैसे संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों का प्रयोग किसी को बुलाने में अथवा पुकारने अथवा संबोधित करने के लिए किया जाता है, वे संबोधन कारक कहलाते हैं। मतलब किसी को हम बुलाते हैं ना, कॉल करते हैं कि हे, अरे, ओ, इस तरह से बोलते हैं ना, वो संबंध कारक होते हैं। और इसके बाद एक्सक्लेमेशन मार्क लगता है, इस तरह से एक्सक्लेमेशन मार्क्स लगता है संबोधन कारक में। जैसे एक एग्जाम्पल में देखिए, अरे महाराज आप आ गए, तो एकदम महाराज को संबोधित कर रहे हैं, अरे महाराज आप आ गए, तो इस तरह से एक्सक्लेमेशन मार्क्स के साथ संबोधन कारक को प्रकट किया जाता है।